हाँ जी, शुरू करते हैं आज का नया टॉपिक। आज से हम लोग एक नया टॉपिक शुरू करेंगे डेटा स्ट्रक्चर के अंदर ही, डेटा फ्रेम। हमारा टॉपिक का नाम है डेटा फ्रेम। जिस तरीके से हमने सीरीज़ पढ़ा था उसी तरीके से हम लोग डेटा फ्रेम पढ़ेंगे। सीरीज़ और डेटा फ्रेम दोनों ही डेटा स्ट्रक्चर्स हैं। सीरीज़ ख़त्म हो चुका है, अब data frame. Series one dimensional हुआ करती थी, सिंपल एक सिंगल कॉलम होता था विथ इंडेक्सेस। और डेटा फ्रेम क्या होता है, टू डायमेंशनल होती है। टू डायमेंशनल मतलब उसमें कुछ रोज होती है, कुछ कॉलम्स होता है, ऐसा दिखता है। ये रोज है और ये कॉलम है, एक दो तीन चार इसमें कॉलम है। ठीक है साहब। अभी कॉलम की हेडिंग है, देखो ये zero one two three four, ये वाला, ये ऊपर वाला, इसको बोलते हैं कॉलम इंडेक्स, कॉलम का इंडेक्स बोलते हैं। और ये रो का इंडेक्स, इसको बोलते हैं रो का इंडेक्स। सीरीज में सिर्फ एक ही इंडेक्स हुआ करता था, रो का इंडेक्स, क्योंकि वहाँ नंबर ऑफ कॉलम एक ही होता था, सिंगल कॉलम होता था, रोज अलग अलग होती थी, तो वहाँ पर रो इंडेक्स होता था। यहाँ पर कॉलम भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं, तो कॉलम का इंडेक्स होगा अलग से और रो का इंडेक्स अलग से होगा। चलिए, कॉलम के इंडेक्स को बोलते हैं एक्सेस इक्वल टू वन। ये आगे यूज आएगा हमें, याद रखिएगा। एक्सेस इक्वल टू वन मतलब कॉलम, एक्सेस इक्वल टू जीरो मतलब रो। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो आज के इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि डेटा फ्रेम को क्रिएट कैसे करते हैं। अच्छा, एक चीज़ और बता देता हूँ, ये जो डेटा फ्रेम है, देखिए डेटा फ्रेम का इंडेक्स कैसे बनता है। इंडेक्स अपन बात कर चुके हैं, रो का इंडेक्स होता है ये, और ये कॉलम का इंडेक्स है। ठीक है, ये इंडेक्स होता है। अब इंडेक्स या इंडेक्स इंटीजर ही हो जरूरी नहीं है, इंडेक्स नंबर भी हो सकता है, कोई लेटर भी हो सकता है, स्ट्रिंग भी हो सकता है, कुछ भी इंडेक्स हो सकता है, कहीं दिक्कत नहीं। अब ये तो है कॉलम का इंडेक्स, ये है रो का इंडेक्स, और ये है डेटा, डेटा फ्रेम का डेटा। अब डेटा फ्रेम के डेटा को एक्सेस कैसे करते हैं, देखो उसको हम लोग एसोसिएट करें क्या कैसे करेंगे। उसका एक एड्रेस होता है, हर डेटा का एक एड्रेस है। कैसे एड्रेस होगा, देखिए ये क्या है, रो नंबर जीरो, ये row number one, row number two, ये column number zero, column number one, column number two, column number three. अब मुझे कोई बोले भाई साहब कि इस डेटा का एड्रेस बताओ, तो इस डेटा का एड्रेस देखिए, ये रो नंबर क्या है, रो नंबर टू है। तो डेटा फ्रेम का नाम लिखो, पहला ब्रैकेट शुरू करो, रो नंबर लिखो, रो नंबर टू है, ठीक है। फिर देखिए ये कॉलम नंबर कौन सा है, जीरो वन, कॉलम नंबर वन है, तो फिर अगले ब्रैकेट में वन लिख दो। तो ये इसका एड्रेस क्या हो गया है, A two one. A two one मतलब row number two column number one. इसी तरीके से सबके एड्रेस होते हैं, जैसे ये क्या है, वन थ्री, रो नंबर वन है, कॉलम नंबर थ्री है। तो अब मैं हर डेटा का एक यूनिक एड्रेस से उसको एक्सेस कर सकता हूँ, ये आगे यूज आएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
एक चीज़ और इसके बारे में, डेटा फ्रेम वैल्यू म्यूटेबल होती है और साइज म्यूटेबल होती है। म्यूटेबल मतलब चेंज कर सकना, हम उसकी वैल्यू चेंज कर सकते हैं कोई भी वैल्यू, इसलिए वो वैल्यू म्यूटेबल है। डेटा फ्रेम के अंदर जो डेटा है उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, वो डेटा हम लोग चेंज कर सकते हैं, इसलिए वो वैल्यू म्यूटेबल है। साइज म्यूटेबल मतलब हम उसके अंदर न्यू कॉलम ऐड कर सकते हैं, न्यू रो ऐड कर सकते हैं, यानी हम डेटा फ्रेम की साइज भी चेंज कर सकते हैं, इसलिए उसको साइज म्यूटेबल भी कहा जाता है। ठीक है, value mutable and size mutable दोनों है, ये सब आगे यूज आएंगे। चलिए आगे चलते हैं। और अभी डेटा फ्रेम बनाने का सबसे आसान जो मेथड है बताता हूँ। सिंपल, इसके लिए भी इंपोर्ट पांडास का हमें करना पड़ेगा। ठीक है, फिर मेथड का नाम है pd dot data frame। बस ये एक ब्लैंक डेटा फ्रेम क्रिएट हो चुका है, एम्प्टी डेटा फ्रेम क्रिएट हो चुका है जिसका नाम है df। इस df को अगर मैं प्रिंट कराऊंगा तो आउटपुट में क्या आएगा, इसका रो भी खाली है, कॉलम भी खाली है, क्योंकि ये एक एम्प्टी डेटा फ्रेम है। तो एम्प्टी डेटा फ्रेम बनाने का सबसे ईजी तरीका तो ये हो गया। अब चलते हैं आगे, चलते हैं हम और एग्जांपल देखते हैं। लिस्ट से मैं एक डेटा फ्रेम बनाता हूँ। देखिए ये एक डेटा नाम की है, लिस्ट है, सिंपल सी लिस्ट है, इंटीजर नाम की लिस्ट है। इस लिस्ट को मैंने मेरे इस pd dot data frame function में पास किया। pd dot data frame function मेरा डेटा फ्रेम क्रिएट करने काम आता है, उसमें मैंने ये वाली लिस्ट पास कर दी है। ठीक है, पास करते ही देखो उसके बाद मैंने जब df को प्रिंट कराया डेटा फ्रेम को, तो देखो ऐसा बना। ये जो लिस्ट थी मेरी, लिस्ट का डेटा तो बन गया लिस्ट का डेटा। ये जीरो ऊपर वाला क्या है, ये कॉलम का इंडेक्स बन गया है, और ये zero one two three four क्या है, ये रो के इंडेक्स बन चुके हैं। तो देखिए हम लोग थोड़ा सा इसको देखें, डायग्राम को और समझें तो ये देखिए ये है रो इंडेक्स है, ये ऑटोमेटिक क्रिएट हुआ है जीरो वन टू थ्री फोर। ये कॉलम इंडेक्स है, ये भी ऑटोमेटिक क्रिएट हुआ है, और ये मेरा डेटा है जो कि मैंने लिस्ट से उठाया था। तो रो इंडेक्स अगर मैं नहीं दूंगा तो ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा, कॉलम इंडेक्स मैं नहीं दूंगा तो ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगा, जैसे कि सीरीज में हुआ करता था, स्टार्ट होगा जीरो से। मैं इनको अपना नाम भी दे सकता हूँ, कॉलम इंडेक्स मैं खुद का भी दे सकता हूँ, रो इंडेक्स भी मैं खुद का भी दे सकता हूँ। वो हम आगे एग्जाम्पल्स में देखेंगे कि खुद का हम लोग कैसे देते हैं। चलिए अभी वो तो थी एक सिंगल थी, ये वाला इस अभी जो एग्जांपल देखा था ये एक सिंगल लिस्ट थी जो मैंने पास की थी, सिंगल लिस्ट थी इसलिए एक सिंगल कॉलम बना है। ठीक है, सिंगल कॉलम बना। अब की बार मैं क्या करता हूँ, एक लिस्ट ऑफ लिस्ट पास करता हूँ। एक बड़ी लिस्ट है उसके अंदर छोटी छोटी लिस्ट है, लिस्ट ऑफ लिस्ट पास करता हूँ। ठीक है, तो ये बड़ी लिस्ट है, उसके अंदर एक लिस्ट है राम टेन, दूसरी लिस्ट है श्याम टेन, तीसरी लिस्ट है सीता थर्टीन, और इस लिस्ट को का नाम क्या है, डेटा, और इस डेटा को मैंने पास कर दिया मेरे डेटा फ्रेम के फंक्शन में एज ए पैरामीटर। तो देखिए ऐसी लिस्ट बन गई है। ये जो तीन जो लिस्ट थी वो तीन रो बन चुकी है, row number one Ram ten, row number two Shyam ten, row number three Sita thirteen. ठीक है, और इसने कॉलम का इंडेक्स ऑटोमेटिक ले लिया है जीरो वन, रो का इंडेक्स ऑटोमेटिक ले लिया है जीरो वन टू। अभी इसी एग्जाम्पल में देखिए, अगर मैं ये पैरामीटर दे देता साथ में कॉलम इक्वल टू, जैसा कि मैं सीरीज़ में देता था, तो अब कॉलम के नाम मेरे नाम हो गए। ये जीरो वन की जगह पर क्या आ चुका है, नेम और एज। कॉलम के नाम मैंने मेरे खुद के दे दिए, लेकिन रो का नाम मैंने नहीं दिया है। रो का इंडेक्स इसने उसका खुद का उठाया क्योंकि मैंने अलग से नहीं दिया है, ठीक है। तो ये कॉलम नाम का पैरामीटर मैं पास कर सकता हूँ अपना खुद का कॉलम नेम देने के लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अभी हमने अभी यही वाला एग्जाम, वापस वही एग्जाम्पल है, मैंने डेटा पास किया है, लिस्ट ऑफ लिस्ट पास कर दी है, कॉलम का नाम मेरा खुद का दे दिया है। अब मैंने देखो इंडेक्स का नाम भी खुद का दिया है, कैसे देना है, simple index equal to list pass कर दो, और खुद का देते से ही क्या हो गया, ये देखिए कॉलम का नाम भी मैंने दिया था, इंडेक्स का नाम मैंने दिया था, तो ये मेरा वाला इंडेक्स आ चुका है। पहले क्या आ रहा था यहाँ पे ज़ीरो वन टू, इनकी जगह मेरा इंडेक्स आ गया है, ठीक है। अभी इसके अंदर एक सबसे इम्पोर्टेंट बात यह रहती है कि ये जो नंबर है, यानी यहाँ आपने कितने कॉलम दिए, दो कॉलम दिए, कितने इंडेक्स दिए, तीन दिए। ये नंबर इंपॉर्टेंट करता है, तीन दो। यहाँ अगर मैं तीन से ज़्यादा दे दूंगा या कम दे दूंगा, या दो से ज़्यादा या कम दे दूंगा तो एरर आ जाएगी। ये मैच करना चाहिए भाई आपके डाटा, इसको दो कॉलम इंडेक्स की ही ज़रूरत है तो दो ही दो, या तीन की ज़रूरत है तो तीन ही दो, कम ज़्यादा दोगे तो एरर आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। इसके अंदर एक पैरामीटर और होता है, मैं इसका डेटा टाइप भी चेंज कर सकता हूँ। देखिए ये इंटीजर है, अभी इसका डेटा में एज नाम का जो कॉलम है उसका डेटा टाइप इंटीजर है। मैं चाहता हूँ नहीं भाई, मैं इसका मेरे का डेटा टाइप मैं देना चाहता हूँ फ्लोट। तो ये देखो तीसरा पैरामीटर कॉलम इंडेक्स और डी टाइप इक्वल टू मैंने फ्लोट पास किया। उसके बाद अगर मैंने इस डी एफ को प्रिंट कराया तो देखो ये एज वाला देखो अभी ये फ्लोट हो गया है। तो अभी हमने क्या क्या सीखा है, सिंपल हमने अभी तक जो सीखा उसका थोड़ा सा रिकैप करते हैं। डेटा फ्रेम बनाने का क्या मेथड है, P D dot data frame, ठीक है। उसमें आपको डेटा तो पास करना ही है, ये डेटा बनेगा। फिर मैं और क्या पास कर सकता हूँ, कॉलम का नाम पास कर सकता हूँ, इंडेक्स का नाम पास कर सकता हूँ और डेटा टाइप भी पास कर सकता हूँ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, और भी तरीकों से हम लोग डेटा फ्रेम बनाना सीखते हैं। अभी हमने क्या बनाया, लिस्ट ऑफ लिस्ट, ठीक है। अब हम बनाते हैं सेपरेट लिस्ट है भाई, अलग अलग लिस्ट है, लिस्ट ऑफ लिस्ट नहीं है। ये एक नेम नाम की लिस्ट अलग है बिल्कुल, एज नाम की लिस्ट बिल्कुल अलग है, आपस में इनका कोई कनेक्शन ही नहीं है। ये दो अलग अलग सेपरेट लिस्ट बनी हुई है। तो इनसे मुझे अगर डेटा फ्रेम बनाना है तो सिंपल आप याद कर लीजिए, एक जिप नाम का फंक्शन होता है, इसके अंदर आप लिस्ट पास करिए तो वो उनको कंबाइंड कर देता है। जिप मतलब इसने इन दो लिस्ट को मिक्स कर दिया, कंबाइंड कर दिया। अब उस कंबाइंड डाटा को मुझे लिस्ट में कन्वर्ट करना तो मैंने इसको टाइप पास कर दिया, बाहर एक लिस्ट फंक्शन लिख दिया। एक बार वापस देखिए तो ये यहाँ पर क्या होगा, जिप फंक्शन क्या करेगा, इन दो नेम और एज नाम की लिस्ट को कंबाइन कर देगा। फिर ये पूरा पैरामीटर मैंने किसमें पास कर दिया है, लिस्ट फंक्शन में, जो कि इसको टाइप कास्ट करके लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। और अब मेरा काम हो चुका है। अब मैंने P D dot DataFrame के अंदर ये डेटा पास कर दिया, ये जो कि कंबाइंड है, लिस्ट है, कॉलम का नाम मेरा अपना दे दिया। तो ये देखिए डेटा फ्रेम बन चुकी है, बिल्कुल कंप्लीट डेटा फ्रेम आ गई है। जो आपकी पहली लिस्ट थी वो पहला कॉलम बन गया है, दूसरी लिस्ट थी वो दूसरा कॉलम बन गया है, और कॉलम के नाम तो मैंने अलग से इसको दे ही दिए, मैं नहीं देता तो ये जीरो और वन ले लेता। ठीक है, चलिए और आगे देखते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ है, इसलिए अलग-अलग तरीके से बनती है। तो आपको इसका आउट, आपको ये पता होना चाहिए कि ये लिखा हुआ है तो कैसा बनेगा, तो भाई ऐसी डेटा फ्रेम इसमें बनेगी। आपको आउटपुट निकालने वाले क्वेश्चंस में काम आएगा। लेकिन अगर आपको उल्टा क्वेश्चन आता है कि भाई ऐसी डेटा फ्रेम बनाओ, ये डायग्राम दे रखा है, तो आप इसमें कोई सा भी मेथड यूज़ करो, चाहे आप लिस्ट से बनाओ, चाहे डिक्शनरी से बनाओ, चाहे कहीं से बनाओ, आपको कोई नहीं बोलेगा कि इसी तरीके से बनाओ। तो कोई भी एक तरीका आपको आना चाहिए। मैं बताऊंगा सबसे ईजी तरीका कौन सा है। अब हम अगला जो देख रहे हैं, यूजिंग नमपाई एरे, नमपाई एरे को यूज़ करते हुए डेटा फ्रेम बनाना। ठीक है साहब, तो मेरे पास एक डेटा नाम की नमपाई एरे है, ठीक है, एन पी डॉट एरे, जिसमें तीन रोज़ है, वन टू थ्री, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इसको मैंने मेरी नमपाई एरे को मैंने मेरे फंक्शन में पास कर दिया P D dot DataFrame के अंदर। अब देखिए ये क्या बना है, फिर ये होते ही मैंने जब इसको प्रिंट करवाया तो देखिए ये बन गई। तो मेरी जो नमपाई एरे की रोज़ थी वो मेरी डेटा फ्रेम की रोज़ बन चुकी है, और इंडेक्स इसने ऑटोमेटिकली जनरेट कर दिए हैं, दोनों कॉलम इंडेक्स भी और रो इंडेक्स भी ऑटोमेटिक इसने जनरेट कर दिए। इसी के अंदर अब इसी क्वेश्चन के अंदर मैं अपना कॉलम का नाम दे दिया, मैंने खुद का खुद का इंडेक्स दे दिया। तो देखिए इन दोनों में आउटपुट जब प्रिंट किया तो पहले तो आउटपुट ये आ रहा था जहाँ की इसने खुद का कॉलम का इंडेक्स और रो का इंडेक्स दिया हुआ है, और अब यहाँ पर मेरा कॉलम का इंडेक्स और मेरा रो का इंडेक्स आ चुका है। इतना ही फ़र्क है, बाकी नमपाई एरे भी आप इसमें पास कर सकते हैं। नमपाई एरेज की रोज़ इसमें रोज़ बन जाएगी डेटा फ्रेम की। चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। अभी एक चीज़ और इंपॉर्टेंट, सबसे बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आउटपुट में बहुत ज़्यादा यूज़ आएगा ये वाला, आपको आउटपुट निकालने में बहुत ज़्यादा यूज़। देखिए जब मैंने ये नमपाई एरे यूज़ की थी अभी इसी पिछले एग्जांपल के क्या था, इसके अंदर तीन रोज़ थी, तीन कॉलम थे, ठीक है साहब, बिल्कुल मतलब इक्वल इक्वल सब हो गया है, ये बराबर बराबर डाटा मैंने दिया है तो बराबर बराबर सब कुछ बन गया है। लेकिन अब देखिए इस एग्जाम्पल में मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपल मैंने जो पास की वही एक नमपाई एरे पास कर रहा हूँ। देखिए पहले में तीन एलिमेंट है, दूसरे में तीन एलिमेंट है, तीसरे में मात्र दो एलिमेंट है। अब ये बनेगी तो दिखेगी कैसे भाई, ये भाई एक तो कॉलम ये बन जाएगा, दूसरा कॉलम ये बन जाएगा, तीसरा कॉलम जब ये बनेगा थ्री और सिक्स, तो या यहाँ क्या आएगा, क्या नल आएगा या नैन आएगा क्या आएगा यहाँ, कैसे बनेगा, तो चलिए देखते हैं क्या होता है। हमने इस डेटा को डेटा फ्रेम में पास कर दिया। ये देखिए मेरा वही वाला फंक्शन पीडी डेटा फ्रेम, और जब इसको प्रिंट करा रहा हूँ तो देखिए आउटपुट ये आ रहा है। आउटपुट को अब आप ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट आउटपुट है। अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स इक्वल नहीं है तो देखो इसने क्या किया है, एक सिंगल कॉलम बनाया है, एक ही कॉलम बनाया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सिंगल कॉलम के अंदर इसने सब डाल दिया है, रो भले ही तीन बना दिया है लेकिन कॉलम सिंगल बनाया है। इसका मतलब अगर मैं इस कॉलम को प्रिंट करवाऊं, मेरा जो था, जैसे कि मैं पहले वाले में बताता हूँ, तो पहले जो हमने किया था, इस टू का क्या एड्रेस होगा, इस टू का एड्रेस होगा रो नंबर और कॉलम नंबर देखना है। तो रो नंबर क्या है जीरो, कॉलम नंबर क्या है वन, रो नंबर जीरो और कॉलम नंबर है वन, बराबर है। यहाँ देख लीजिए आपने, तो ये टू था, ये देखो, तो कॉलम नंबर है वन, रो नंबर जीरो। तो मुझे इसको कैसे लिखूंगा मैं, डी एफ जीरो और वन, बराबर है, बिल्कुल सही है। इसका एड्रेस ये है, तो क्यों, और यहाँ पर तीन अलग अलग कॉलम बने हुए हैं तो सबका एड्रेस अलग अलग है। यहाँ पर देखो सिंगल कॉलम है, यानी मुझे कोई पूछता है इस एट का एड्रेस क्या है, भाई एट का अलग से कोई एड्रेस नहीं है, इस सेवन एट पूरा एक ग्रुप का एड्रेस है। इस ग्रुप का एड्रेस क्या है, टू जीरो, रो नंबर टू है, कॉलम नंबर जीरो। यहाँ कॉलम नंबर हमेशा जीरो ही रहेगा क्योंकि यहाँ एक ही कॉलम है। तो इस कॉलम के अंदर जो डेटा है वो क्या, किस तरीके का डेटा है, वो सारा लिस्ट है। ये कॉलम क्या स्टोर करता है, लिस्ट स्टोर करता है। पहली लिस्ट ये रही, दूसरी लिस्ट और तीसरी लिस्ट, लिस्ट स्टोर करता है। वेयर एज जबकि हमारा पुराना एग्जांपल था, इसमें हर कॉलम क्या स्टोर कर रहा है, इंटीजर डेटा स्टोर कर रहा है, अलग अलग। सेवन अलग इंटीजर है, एट अलग इंटीजर है, नाइन अलग इंटीजर है। और मेरे यहाँ पर कॉलम क्या स्टोर कर रहा है, लिस्ट स्टोर कर रहा है, लिस्ट, ठीक है। तो अगर इक्वल नहीं होता है नमपाई एरे के अंदर तो वो एक सिंगल कॉलम बना देता है। तो आउटपुट निकालने के लिए अगर क्वेश्चन आए तो ध्यान रखिएगा, इसको तीन कॉलम नहीं बनाना, ऐसा नहीं कर दो कि column number zero, column number one, column number two कर दो, तो वो एरर आ जाएगी, जीरो मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। अभी देखो, अब थोड़ा और अच्छी चीज़ बताता हूँ। मैंने यही एग्जाम्पल, ये जो एरे है, ये है लिस्ट है, ये लिस्ट नमपाई एरे वाली पास की, ठीक है। अब देखिए अगले एग्जाम्पल में मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसको चेंज करता हूँ। ये देखिए आपको सब कुछ वैसे ही वैसे ही पूरा दिख रहा होगा, पर वही देखिए एक रो है, दो रो है, तीन रो है, तीसरी रो के अंदर दो एलिमेंट है, लेकिन ये नमपाई एरे नहीं है, ये डेटा नमपाई एरे नहीं है। सिंपल ये क्या है, लिस्ट ऑफ लिस्ट। मैंने बताया था ऊपर कि एक बड़ी लिस्ट है, उसके अंदर छोटी छोटी अलग अलग लिस्ट्स है। ये लिस्ट ऑफ लिस्ट है, ये नमपाई एरे नहीं है। अगर मैंने इससे डेटा फ्रेम बनाया तो आउटपुट देखो क्या आया। अरे यहाँ तो तीन कॉलम बन गए प्रॉपर, वन टू थ्री, प्रॉपर तीन कॉलम बन गए, और जो खाली जगह थी वहाँ पर क्या आ चुका है, नैन आ चुका है। तो ये आपको ध्यान रखना है ये बात कि अगर मैं नमपाई एरे से बना रहा हूँ तो सिंगल कॉलम ले लेता है, और अगर मैं नमपाई एरे यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो वो तीन कॉलम से प्रॉपर बनाएगा, ठीक है। चलिए और आगे चलते हैं हम लोग।
अब हम लोग बनाते हैं नमपाई एरे डिक्शनरी का यूज़ करके, डिक्शनरी, ठीक है साहब। मेरे पास एक डेटा नाम की डिक्शनरी है। डिक्शनरी कैसे पता चलता है? जो इन कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर होती है, ठीक है। डिक्शनरी के अंदर पहली की क्या है? नेम नाम की की है और उसकी वैल्यू एक लिस्ट है। तो ये डिक्शनरी ऑफ लिस्ट हो गई है, लिस्ट की डिक्शनरी। लिस्ट की डिक्शनरी क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि डिक्शनरी के अंदर लिस्ट वैल्यूज़ है, वैल्यूज़ है वो लिस्ट है, ठीक है। सेकंड की क्या है? एज। एज की वैल्यू क्या है? एक अलग से लिस्ट है, ठीक है। इसको मैंने, इस डेटा को मैंने मेरे डेटा फ्रेम फंक्शन में पास किया as a data, P D dot data frame. जब इसको मैंने प्रिंट कराया तो देखिए, हमेशा ध्यान रखना, डिक्शनरी से मुझे कभी भी अगर डेटा फ्रेम बनाना है तो डिक्शनरी की जो की है वो कॉलम का नाम बन जाते हैं, हमेशा ध्यान रखना ये बात। डिक्शनरी का की क्या बन जाती है? कॉलम का नाम। तो यहाँ पर नेम था, एज था, तो नेम और एज कॉलम के नाम बन चुके हैं। उसके बाद ये डेटा एज it is आ जाएगा। एज के नीचे जो डेटा था वो एज की का कॉलम बन गया, नेम के नीचे जो लिस्ट थी वो नेम का कॉलम बन गया, और चूंकि मैंने रो इंडेक्स अलग से नहीं दिया तो इसलिए इसने इसको 0 1 2 3 कर दिया। मुझे कॉलम का नाम यहाँ देने की जरूरत नहीं है क्योंकि कॉलम का नाम तो ये डिक्शनरी के इंडेक्स से खुद ही बना देता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए और देखते हैं, इसी को थोड़ा सा हम लोग चेंज करते हैं। इस बार मैंने अपना इंडेक्स भी दे दिया, देखिए खुद का इंडेक्स दिया है, वही एग्जाम्पल है, मैंने इंडेक्स दिया है तो इसने डिक्शनरी की की से तो कॉलम के नाम उठा लिए और इंडेक्स पहले यहाँ 0 1 2 3 था, उस जगह इसने मेरा इंडेक्स ले लिया है। बाकी कोई चेंज नहीं है, बाकी सब कुछ वैसा ही है, ठीक है। चलिए और आगे चलते हैं। अब देखिए, <clears throat> वैसे मैं आपको बता दूं कि हम लोग ये तरीका सबसे इजी वाला मेथड होता है। मुझे अगर कोई बोले कि इस तरीके की आप उल्टा ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि इस, इसको इस, इस तरीके का डेटा फ्रेम बनाने का कोड लिखो, तो सबसे इजी तरीका यही है, बहुत आसान है। आप एक डिक्शनरी बनाओ, डिक्शनरी के अंदर ये जो कॉलम के जितने नाम है उनको की बना दो और उस पर्टिकुलर की की जैसे एज नाम की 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 वैल्यू क्या कर दो, ये एक लिस्ट में डाल दो पूरा। नेम नाम की की का क्या करो, ये पूरी इसकी वैल्यू लिस्ट में डाल दो और साथ में इंडेक्स अलग से लिख दो। तो ये सबसे इजी तरीका है डिक्शनरी क्रिएट करने का। तो आपको अगर कोड आप में आता है तो आप ये तरीका यूज़ लीजिए, वैसे आप जो आपको तरीका अच्छा लगे वो भी यूज़ ले सकते हैं, पर ये ईजी है, कोई सा भी तरीका यूज़ लेंगे मार्क्स आपको इक्वल मिलेंगे, ठीक है। चलिए और आगे चलते हैं हम लोग। अभी देखिए वापस से, अब एक डिक्शनरी की लिस्ट है, ये लिस्ट है, उसके अंदर अलग-अलग डिक्शनरियाँ हैं, अलग-अलग डिक्शनरियाँ, लिस्ट के अंदर अलग-अलग डिक्शनरी, ठीक है साहब। बड़ी लिस्ट है, पहली क्या डिक्शनरी ए बी, ए की है 1 वैल्यू, बी की है 2 वैल्यू, दूसरे में क्या है ए बी सी, ती-, तीसरी में क्या ए बी सी, ठीक है। ये डेटा मैंने पूरा डेटा फ्रेम में पास किया। तो देखिए अब क्या हुआ है, इस केस में क्या होगा कि ये लिस्ट ऑफ डिक्शनरी है, लिस्ट ऑफ डिक्शनरी के केस में जो डिक्शनरीज की की है, डिक्शनरी की की तो बन रही है कॉलम का नाम, ये तो हमारे ऊपर भी हो रहा था, कोई दिक्कत नहीं, हर जगह यही होता है। डिक्शनरीज की की बन गई, कॉलम का नाम बन गई है, और डेटा हमारे पास है ही है। जो खाली था, जैसे पहले वाले में सी नहीं था तो सी की जगह इसने क्या डाल दिया है, नैन डाल दिया है, और बाकी तो इसने रो इंडेक्स खुद ले लिया है, कोई दिक्कत नहीं। आप इस तरीके से भी आप डिक्शनरी, आप डेटा फ्रेम आप क्रिएट कर सकते हैं। इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा मैं चेंज करूंगा, थोड़ा पॉज करके दोनों को कंपेयर करिएगा कोड को, इस कोड को देखिए और ऊपर वाले को कोड को देखना क्या फ़र्क है। चलिए देखते लोग, देखो वही डेटा है पूरा सेम जैसा ऊपर था, कोई फ़र्क नहीं है। मैंने सिर्फ चेंज कहाँ किया है, एक तो मैंने अपना इंडेक्स दे दिया, ठीक है, इंडेक्स अपना दे दिया तो देखो आउटपुट में देखो मेरा इंडेक्स आ चुका है, रो इंडेक्स। दूसरा मैंने क्या चेंज किया है इसके अंदर, दूसरा मैंने चेंज किया है कि कॉलम का नाम मैंने अपना दिया। अब कॉलम का नाम में देखो मैंने क्या दिया है, ए बी बी और सी। देखो ये बी बी पे ध्यान रखना, ये अलग से दे दिया है। अब ये क्या करेगा कि पहला मैंने तीन कॉलम दिए, ए बी बी और सी, तो ए नाम की तो वैल्यू इसने तीनों से उठा ली, ए ए ए तीनों में है ए बराबर है। सी नाम की वैल्यू इसने लास्ट वाले में इसको मिली, सेकंड लास्ट वाले में मिली, पहले वाले में सी नहीं है तो वहाँ उसने नैन डाल दिया। अब इसने बीबी ढूंढा, बीबी तो किसी में नहीं है तो सब जगह नैन डाल दिया। बस यही ध्यान रखना है इतना सब, कॉलम का नाम अलग देने से वो वैल्यू डिक्शनरी में उसको नहीं मिलेगी तो वो नैन डाल देगा। चलिए आगे चलते हैं और एग्जाम्पल देखते हैं। ये आपकी किताब का एग्जाम्पल है, बुक का है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत अच्छा है। देखिए अब की बार हमने क्या किया है, अलग अलग डिक्शनरियाँ हमारी बनी हुई है भाई। एक डिक्शनरी ये है 2000 ईयर 15, ये एक सेपरेट है बिल्कुल, इसके अंदर की का नाम है Q one, value three thousand, Q two की है वैल्यू 4500 की उसकी वैल्यू है। इस तरीके से एक सेकंड है हमारे पास ईयर 2016 नाम की डिक्शनरी, एक डिक्शनरी है 2017 नाम की डिक्शनरी, तीनों अलग अलग डिक्शनरी हो गई। इन तीनों डिक्शनरियों को मैंने फिर से एक डिक्शनरी में डाल दिया। एक डेटा नाम की मैंने डिक्शनरी बनाई, उसकी की बनाई मैंने, की की वैल्यू क्या कर दी है ऊपर वाली डिक्शनरी 2016 की, उसकी वैल्यू ईयर 2016 जो कि फिर से एक डिक्शनरी है, ठीक है। और इस डेटा को मैंने पास किया मेरे फंक्शन के अंदर। अब देखो ये डेटा क्या है, एक ये डेटा एक डिक्शनरी है। डिक्शनरी है इसका मतलब मुझे पता है क्या होगा क्या मेरा, जब भी मेरी डेटा फ्रेम बनेगी तो ये जो मैंने डेटा पास किया है यानी ये वाली डिक्शनरी, इस डिक्शनरी की कीज मेरी बन जाएगी कॉलम के नाम, मेरे डेटा फ्रेम के अंदर कॉलम के नाम बन जाएंगे, बिल्कुल बनेंगे। तो देखिए ये 2015, 16, 17 तो मेरे कॉलम के नाम बन गए। अब क्या होगा, अब ध्यान रखना, उसके बाद जो अंदर वाली जितनी डिक्शनरियां हैं ना, इन सब की कीज बन जाएगी रो की कीज।
जितनी कीज़ है अंदर, यूनिक की सारी, इसके अंदर कितनी की है, क्यू वन है, ठीक है, और ढूंढो और क्या है, क्यू टू है, क्यू थ्री है, क्यू फोर है, और भी कोई है क्या इसके अंदर? नहीं, इनके अलावा कुछ भी नहीं है, तो ये की बन गई। अब इनकी वैल्यू ये अपने आप उठा लेगा। 2015 की क्यू वन की वैल्यू, 2015 की क्यू वन की वैल्यू मतलब 2015 मतलब ये, 2015 का डिक्शनरी का नाम मतलब ये, पहली वाली, पहली वाली में क्यू वन की वैल्यू 3000, तो ये 3000 आ गई है। इस तरीके से इसने वैल्यूज़ उठा ली है खुद की, ठीक है साहब। चलिए, तो यहाँ पर ना तो मुझे कॉलम का नाम देने की ज़रूरत पड़ी, ना रो का इंडेक्स देने की ज़रूरत पड़ी, मैंने सिर्फ डाटा पास किया, इसने ऑटोमेटिक दोनों उठा लिए हैं, ठीक है। अब इसी प्रोग्राम को मैं थोड़ा सा और चेंज करता हूँ स्लाइटली, आपके आउटपुट निकालने के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए वही वाली है वन टू थ्री, अब की बार मैंने एक डिक्शनरी और बना दी है ये 2018 नाम की, चार हो चुकी है डिक्शनरी, ठीक है। क्यू वन क्यू वन है, क्यू टू क्यू टू है, और इसमें देखो एक डबल ए नाम का एक्स्ट्रा है, इसमें बी बी नाम का एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो अब जब मैं ये मैंने डेटा बनाया, ये चारों डिक्शनरियाँ मैंने इसमें पास कर दी और इस डेटा से मैंने डेटा फ्रेम बना दिया है। और जब मैंने इसको प्रिंट कराया तो मैंने क्या बोला था, ये जो डेटा है इस डेटा की कीज़ क्या बन जाएगी, मेरी डेटा फ्रेम की कॉलम का नाम, कॉलम का नाम बनेगा। तो ठीक है, कितने थे, एक दो तीन चार, ये चारों तो यहाँ पर क्या आ गए, कॉलम के नाम बन चुके हैं। उसके बाद मैंने क्या बोला था, रो इंडेक्स कौन बनेगा, रो इंडेक्स बनेगा इन सभी डिक्शनरीज की यूनिक कीज। यूनिक कीज मतलब देखो भाई इसमें क्यू वन है, ठीक है, ये क्यू टू आ गया, क्यू टू भी है तो ये क्यू टू भी आ गया, क्यू थ्री भी है वो भी आ गया, क्यू फोर भी है तो वो भी आ गया। उसके बाद आप देखो तो इसके अंदर डबल ए भी है तो डबल ए भी आ गया, डबल बी भी है तो डबल बी भी आ गया। तो जितनी कीज थी यूनिक सब रो इंडेक्स बन चुकी है। अब इनकी वैल्यू उठाने की बारी आई, ठीक है साहब, वैल्यू उठाओ। तो पहले कह रहा 2015 में डबल ए की वैल्यू, 2015 मतलब ईयर 2015 वाली डिक्शनरी, यानी पहली वाली डिक्शनरी, पहली वाली डिक्शनरी में डबल ए है ही नहीं तो नन नैन आ गया है। तो इस तरीके इसको थोड़ा सा पॉज करिए, इसका रेजोल्यूशन इंक्रीज़ कीजिए और देखिए कहाँ पर नैन आया है और कहाँ पर वैल्यू आई है, क्यों वैल्यू आई है, क्यों नैन आया। देखिए ये तीन तो बी बी के अंदर ये सारे नैन आए हैं, 15, 16, 17, सिर्फ 18 वाले में 8000 क्यों आया है? तो देखिए 18 मतलब ये 2018 वाला, ये 2018 मतलब ये वाली डिक्शनरी, ये डिक्शनरी की बी बी की वैल्यू मतलब ये 8000, इसलिए यहाँ पर वैल्यू आई है, बाकी सब जगह नैन आया है। तो इसको देखिए, समझिए, बहुत ईजी है। चलो एक और हम लोग देखते हैं। अब अगला तरीका है कि सीरीज़ को यूज़ करते हुए डिक्शनरी बनाना। सीरीज़ बनी हुई है मेरे पास, उससे अभी तक हम लोग लिस्ट से हमने बनाना सीखा डिक्शनरी, नमपाई से बनाना सीखा डिक्शनरी, और डिक्शनरी से डिक्शनरी बनाना, डिक्शनरी की डिक्शनरी, सॉरी डिक्शनरी से डेटा फ्रेम बनाना सीखा। वापस बोलता हूँ, कंफ्यूज नहीं होना, हमने डेटा फ्रेम बनाना सीखा है यूजिंग लिस्ट, फिर डेटा फ्रेम बनाना सीखा यूजिंग डिक्शनरी, फिर हमने सीखा डेटा फ्रेम बनाना यूजिंग नमपाई एरे। तीन तरीके हम लोग सीख चुके सीख चुके हैं, नमपाई एरे से डिक्शनरी बनाना, सॉरी नमपाई एरे से डेटा फ्रेम बनाना, डिक्शनरी से डेटा फ्रेम बनाना और यूजिंग लिस्ट, लिस्ट से डेटा फ्रेम बनाना। चौथा तरीका है सीरीज से डेटा फ्रेम बनाना। तो देखिए सीरीज ठीक है साहब, मेरे पास एक डिक्शनरी है जिसमें दो सीरीज है, ये डेटा नाम की डिक्शनरी है, उसमें सीरीज है, पहली सीरीज का नाम है पॉपुलेशन, दूसरी सीरीज का नाम है एरिया। तो बेसिकली है क्या, ये पॉपुलेशन नाम की की है और इसकी वैल्यू एक सीरीज है। देखिए पीडी डॉट सीरीज, इसकी वैल्यू एक सीरीज। इसी तरीके से एरिया नाम की एक मेरे पास की है, इस एरिया की जो वैल्यू है वो एक सीरीज। अब ये सीरीज तो नॉर्मल सीरीज है, कोई दिक्कत नहीं है। पीडी डॉट सीरीज मैंने बना दी, ये इसकी वैल्यू है और मैंने अपना इंडेक्स दे दिया है, पीडी डॉट सीरीज वैल्यू और अपना इंडेक्स दे दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब फर्क क्या आ रहा है, इसके अंदर तीन वैल्यू है, पहली वाली में थ्री, सेकंड वाली में कितनी वैल्यू है, सेकंड वाली में वैल्यू है चार, सेकंड वाली में चार है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। देखते हैं क्या होता है। अभी मैंने इसको मेरे पीडी मेरे डेटा फ्रेम फंक्शन में पास कर दिया इस डेटा को, और जब मैंने इसको प्रिंट कराया तो देखिए पहली चीज़ तो अपना वही फार्मूला लगेगा। अगर मैं डिक्शनरी पास कर रहा हूँ मेरे इस फंक्शन के अंदर, तो इस डिक्शनरी की कीज़ बन जाएगी कॉलम का नाम, तो एरिया और पॉपुलेशन तो बन गए मेरे कॉलम के नाम बन गए, बाकी इसने वैल्यू सीरीज से उठानी है। अब सीरीज का इंडेक्स, जो भी सीरीज का इंडेक्स होगा, सीरीज का यूनिक इंडेक्स, वही वाली बात हो गई है, सीरीज का यूनिक इंडेक्स बन जाएगा यहां पर रो का इंडेक्स। मेरे पास यूनिक इंडेक्स कितने हैं, चार हैं, ठीक है, उदयपुर, ये उदयपुर, बीकानेर बीकानेर, जोधपुर जोधपुर और एक जयपुर एक्स्ट्रा है जो पहली वाली में नहीं लेकिन यूनिक है। तो ये चार मेरे पास यूनिक है, तो मैंने चार बना दिए। फिर इनकी वैल्यू वहाँ से ऊपर से अपन उठा ली है, जो एक खाली था उस जगह पे इसने नैन ले लिया है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसान है। तो होता क्या है, कॉलम का नाम क्या बनता है, डिक्शनरी का इंडेक्स, और रो का इंडेक्स क्या बनता है, सीरीज का इंडेक्स, ठीक है, इतना सा इसमें फर्क है। अभी आपने एक चीज़ ध्यान दी होगी या नहीं दी, मैं आपको बताता हूँ अभी। चलिए हम लोग एक और बनाते हैं, पहले एग्जाम्पल बनाते हैं एक और। मैंने एक अब की बार मैं बना रहा हूँ वही वाला ऊपर वाला ही तरीका है। ऊपर हमने क्या किया था, अभी एक डिक्शनरी है जिसके एलिमेंट्स सीरीज है, ठीक है, वही मैं कर रहा हूँ। मैंने एक सीरीज बनाई है पीओपी नाम की, पॉपुलेशन पीओपी, उस सीरीज की कुछ वैल्यू है, उसका इंडेक्स है। एक एरिया नाम की बनाई है सीरीज, वैल्यू इंडेक्स है, ठीक है। फिर मैंने एक डेंसिटी नाम की एक वेरिएबल बनाया, वहाँ मैंने क्या किया है, पॉपुलेशन नाम की सीरीज को एरिया से डिवाइड कर दिया, यानी ये पॉपुलेशन यानी कि डेंसिटी भी एक सीरीज है। उस सीरीज में क्या होगा, वेक्टर ऑपरेशंस आपने देखे होंगे, मैथमेटिकल ऑपरेशंस की जो है सीरीज़ के ऊपर हो जाते हैं कि अगर मैं दो सीरीज़ को आपस में डिवाइड कर रहा हूँ तो इसका पहला एलिमेंट पहले से डिवाइड हो जाएगा, दूसरा दूसरे से डिवाइड हो जाएगा, तीसरा तीसरे से हो जाएगा, चौथा चौथे से डिवाइड हो जाएगा और एक नई सीरीज़ बन जाएगी जिसका नाम ये हो जाएगा, यानी कि डेंसिटी हो जाएगा। तो मेरे पास अब बेसिकली तीन सीरीज़ हो चुकी है, series number one population, series number two area, series number three density. अब इन तीनों की मैंने एक डिक्शनरी बना दी, वही जैसा ऊपर था। अब ये नॉर्मल डिक्शनरी बन चुकी है कि भाई डेटा नाम की डिक्शनरी है, उसकी की का नाम है पॉपुलेशन और इस पॉपुलेशन की वैल्यू एक सीरीज़ है। एरिया नाम की की है और इसकी वैल्यू एक सीरीज़ है। डेंसिटी नाम की की है और उसकी वैल्यू एक सीरीज़ है, ठीक है। फिर मैंने इसको पास कर दिया मेरे डेटा फ्रेम के फंक्शन में, यानी ये तीन तो बन जाएंगे कॉलम के नाम जो कि डिक्शनरी के कीज़ हैं, ठीक है। तो देखिए एरिया, डेंसिटी और पॉपुलेशन ये तो बन चुके हैं कॉलम के नाम, एरिया, डेंसिटी, पॉपुलेशन कॉलम के नाम बन चुके हैं। सीरीज़ की जो यूनिक की थी या चार चार है, दोनों में चार है, इक्वल है, कोई दिक्कत नहीं, जितने थे उतने बन गए और इसने वैल्यू उठा ली है। ये डेंसिटी तो कैलकुलेट हुई है क्योंकि मैंने डिवाइड किया था, लेकिन कैलकुलेट होने के बाद भी वो एक एट the end series ही बनी है, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया, लेकिन इसमें आप एक चीज़ देखिए कि जब मैंने ये डेटा पास किया है तो देखो पहला मैंने की क्या बनाई है, पॉपुलेशन बनाई है, लेकिन मेरी पॉपुलेशन यहाँ सबसे लास्ट में जा रही है। मैंने एरिया डाला बीच में, लेकिन एरिया सबसे पहला आ गया है, तो ये ऑर्डर चेंज हो गया। देखो जिस ऑर्डर में मेरी डिक्शनरी थी उस ऑर्डर में कॉलम के नाम नहीं आए हैं, तो इसलिए ऐसा होता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या करता है, कॉलम के नाम को सॉर्टेड ऑर्डर में ले लेता है। आप चाहे या किसी भी ऑर्डर में लिखो, ये इनको सॉर्ट करके लिख देता है। तो पहले ए आया, फिर डी आया, फिर पी आया। लेकिन मैं चाहता हूँ नहीं, मैं जिस ऑर्डर में दे रहा हूँ उसी ऑर्डर में आए। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मुझे थोड़ा सा चेंज करना है कि ये जो मैंने डेटा पास किया है यहाँ पर, इसके अंदर मुझे कॉलम का नाम अपना पास करना पड़ेगा। ये देखिए मैंने वही नाम वापस पास कर दिया सेम, लेकिन अब जो मैंने पास किया तो ये ऑर्डर यही लेगा जो मैंने यहाँ पर पास किया है, वही वाला ऑर्डर है। तो यही थोड़ा सा फ़र्क है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं। डेटा फ्रेम वही बन रही है, डेटा भी वही है, केवल कॉलम की ऑर्डरिंग चेंज हो गई है, ठीक है। चलिए अब एक लास्ट मेथड बचता है, चैप्टर खत्म होने वाला है। आप बहुत सो थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होंगे, थोड़ा कंफ्यूजिंग है क्योंकि कभी क्या हो रहा है कभी क्या हो रहा है। तो इस वीडियो को चार से पाँच बार आप देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा। बुक के एग्जाम्पल देखिए, ये वीडियो देखने के बाद किताब को देखिए तो आपको समझ में आएगा। बहुत आसान है, हार्ड नहीं है ये, सिर्फ लगता है हार्ड है। अब मुझे क्या करना है कि एक डेटा फ्रेम क्रिएट करनी है दूसरे डेटा फ्रेम को यूज़ करते हुए। एक मेरे पास डेटा फ्रेम है पहले से, डी एफ वन नाम की डेटा फ्रेम है, ये डी डी एफ, ठीक है, वन नाम की डेटा फ्रेम है मेरे पास, जो कि मैंने जैसे भी बना रखी है, यूजिंग डिक्शनरी बना रखी है मैंने। डी एफ वन नाम की डेटा फ्रेम है। मुझे एक डी एफ टू नाम की डेटा फ्रेम बनानी है जो कि हूबहू कॉपी होनी चाहिए डी एफ वन की। तो क्या करेंगे, सिंपल देखिए मैंने क्या किया इसके अंदर, डी एफ टू लिखा, पी डी डॉट डेटा फ्रेम में क्या पास किया मैंने, वो पहली वाली डेटा फ्रेम पास कर दी डेटा की जगह पे।
तो अब क्या होगा, अब अगर मैं डी एफ वन और डी एफ टू को प्रिंट करवाऊँ दोनों को, तो दोनों का आउटपुट सेम आएगा। यानी कि अब डी एफ टू नाम की डेटा फ्रेम बन चुकी है जो कि डी एफ वन की तरह बनती है। तो ये क्या था, creating data frame using another data frame. तो ये चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। डेटा फ्रेम क्रिएट करना आपको समझ में आ गया होगा। अब ये सीरीज़ चलेगी, इसके लेक्चर्स और भी आएंगे कि अभी तो हमने क्रिएट करना सीखा, फिर हम इसके एट्रीब्यूट देखेंगे, फिर हम मेथड्स देखेंगे, इसके अंदर भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं वो देखेंगे, वेक्टर ऑपरेशंस होते हैं देखेंगे। तो ये लंबा चलेगा, लेकिन ये क्रिएट करना इसका बेसिक था, कैसे क्रिएट करते हैं। तो आप इसको सीखिए, समझिए। कोई डाउट है मेरे को पूछिए, कमेंट में लिखिए। हम लोग फिर मिलेंगे। बाय।